बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चों आज हमारे पास जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो है artificial satellite. पहले तो हम ये देखें कि artificial satellite होता क्या है और ये काम कैसे करते हैं। बच्चों जो artificial satellite है ये ऐसे ऑब्जेक्ट होते हैं जो ज़मीन के गिर्द रिवॉल्व कर रहे होते हैं। मसलन मैं आपको समझाने के लिए कह दूँ, हमारे मोबाइल में जितने भी सिग्नल्स बच्चों आ रहे हैं ये असल में satellite के थ्रू आ रहे हैं। यानी हमारे मोबाइल का जितना भी सिस्टम है, जीपीएस सिस्टम है, ये सारे का सारा किसके थ्रू है? Satellite के थ्रू। तो satellite से सिग्नल हमारे मोबाइल में आते हैं, तो हमारे पास इन कामों के लिए satellite यूज़ होता है। इसका मतलब ये है कि satellite ज़मीन के गिर्द कहीं ना कहीं रिवॉल्व कर रहे हैं, किसी ना किसी स्पेसिफिक हाइट पे बच्चों रिवॉल्व कर रहे हैं। ज़ाहिर बात है हमें उन हाइट्स पे अगर इसको रिवॉल्व करवाना है तो हमें उनकी कुछ ना कुछ स्पीड भी स्पेसिफिक रखनी पड़ेगी बच्चों, वेलोसिटी भी उनकी स्पेसिफिक रखनी पड़ेगी। अगर हम वेलोसिटी एक लिमिट से ज़्यादा या कम कर देंगे, या तो वो ज़मीन की तरफ आके क्रैश हो जाएगा या वो ज़मीन से बाहर अलॉन्ग the tangential path निकल जाएगा, जब हम बात करते थे एस्केप वेलोसिटी की। इसका मतलब ये है कि हमें satellite अगर एक फिक्स में घुमाना है, फिक्स डिस्टेंस में घुमाना है satellite को, तो हमें एक स्पेसिफिक वेलोसिटी रखनी पड़ेगी। पहले तो हम वो कैलकुलेट करेंगे कि अगर किसी satellite को ज़मीन के गिर्द किसी भी हाइट पे, बच्चों ज़रूरी नहीं कि ज़मीन के करीब, किसी भी हाइट पे घुमाना है तो हमें कितनी वेलोसिटी रखनी पड़ेगी। पहला पॉइंट हमने ये चीज़ देखनी है कि हमें यहाँ पे वेलोसिटी कितनी रखनी पड़ेगी अगर किसी भी ऑर्बिट में satellite को हमने लॉन्च करना है। पहला पॉइंट ये हो गया। दूसरा ये हो गया बच्चों, जब वो satellite ज़मीन के गिर्द रिवॉल्व करेगा तो ज़ाहिर बात है बच्चों उसकी वेलोसिटी की हर वक्त डायरेक्शन चेंज होगी। याद करें बच्चों वो टॉपिक जब मैंने सेंट्रीपिटल फोर्स करवाया था कि जब भी कोई बॉडी सर्कुलर पाथ में मूव करती है या कर्व्ड पाथ में, तो उसकी वेलोसिटी की हर वक्त डायरेक्शन चेंज हो रही होती है। अगर मैग्नीट्यूड चेंज ना भी हो, मैग्नीट्यूड हम कहते हैं कांस्टेंट है, तो डायरेक्शन चेंज होगी। डायरेक्शन में चेंज की वजह से एक सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन पैदा होता है बच्चों हर वक्त। और एक तो हमने वो चीज़ कैलकुलेट करनी कि सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन किसी भी ऑर्बिट में कितना होगा। दो चीज़ें बच्चों होगी हमारे पास, एक हमने वेलोसिटी कैलकुलेट करनी, एक हमने एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना। अब ये भी देखा जाएगा कि बच्चों देखें हमारे पास जब किसी ऑर्बिट में satellite मूव करेगा, whatever height of the orbit, बच्चों उसका कोई ना कोई स्पेसिफिक टाइम पीरियड होगा। देखिए मसलन आप कहते हैं ज़मीन के गिर्द आप जल्दी जल्दी चक्कर लगा, ये फ़र्ज़ करें ज़मीन है, इसके गिर्द आपने जल्दी जल्दी चक्कर लगा लिए। अब बच्चों एक बॉडी यहाँ पड़ी, वो बड़ा चक्कर लगा रही है बच्चों, तो उसको बच्चों टाइम ज़्यादा लगेगा। इसका मतलब यह है कि हर ऑर्बिट का एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड होगा, हमने एक उसकी इक्वेशन निकालनी है। तो यहाँ तक तीन चीज़ें हमने निकालनी है कि किस वेलोसिटी से satellite को लॉन्च करना है, सेकंड जब वो मूव करेगा उसका एक्सेलरेशन क्या होगा, थर्ड ये है कि जब वो मूव कर रहा होगा तो एक कंप्लीट रेवोल्यूशन के लिए जो उसे टाइम लगेगा, जिसे हम टाइम पीरियड कहते हैं, हमारे पास वो चीज़ क्या होगी। तो ये तीन चीज़ें असल में हमने कैलकुलेट करनी है। तो जो satellite बच्चों आर्टिफिशियल हैं, कहते हैं ये ऑब्जेक्ट होते हैं जो किसके गिर्द रिवॉल्व करते हैं, मैंने बताया ज़मीन के गिर्द। अब इनको आपने यहाँ पे एक स्पेसिफिक ऑर्बिट में रखना है।
तो जाहिर बात है बच्चों, अगर आप इसको स्पेसिफिक ऑर्बिट में लॉन्च करेंगे तो आपको वहाँ तक ले जाना पड़ेगा किसको, satellite को। तो आप इनको किसके थ्रू रखते हैं बच्चों, रॉकेट्स के थ्रू आप लॉन्च करते हैं। उसके बाद बच्चों ये इस ऑर्बिट में तो आपने रख दिया, मूव करना शुरू कर दिया। अब क्वेश्चन ये है, फर्ज करें जी ये इधर को भागना चाहता है तो इसको हर वक्त ज़मीन अपने सेंटर की तरफ खींचने की कोशिश करेगी। अब बच्चों किसकी मदद से खींचेगी, वो ग्रेविटी की मदद से खींचेगी। Let's suppose ये आपके पास कोई satellite है, इस ऑर्बिट में पड़ा है, अगर आपने इसको लॉन्च किया तो ऐसे भागना चाहता है बच्चों, इसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन ये वाली होगी, ये वेलोसिटी की डायरेक्शन बच्चों याद रखना है। अब देखें तो ज़मीन इसको बच्चों अपने सेंटर की तरफ खींचने की कोशिश करेगी, तो ज़मीन की असल में ग्रेविटेशनल पुल जो है वो हर वक्त इसको सेंटर की तरफ खींचेगी। ऐसे जब ये इधर को खींचा जाएगा तो ये अपना पाथ कर्व कर लेगा, फिर फिर कर्व एस, यानी असल में ये हर वक्त अपनी वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज करेगा और हर वक्त एक एक्सेलरेशन पैदा होगा, इसे हम कहते हैं ए सी, यानी ये सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन होगा बच्चों। इसका मतलब ये एक ख़ास स्पेसिफिक ऑर्बिट में रखा है बच्चों, बात गौर से सुननी है दोबारा, एक ख़ास ऑर्बिट में रखा है तो ज़मीन इस पर ख़ास फोर्स लगाएगी। मसलन let's suppose इसका मैस आप सपोज करेंगे एम है बच्चों, अगर तो ये इस ऑर्बिट में रहना चाहिए तो ज़मीन इस पर एक सेंट्रीपिटल फोर्स लगाएगी, उसका फार्मूला हमारे पास होगा, अगर यहाँ पे मैं फार्मूला लिखूं कि एफ सी सेंट्रीपिटल फोर्स होगी एम ए सी, इसका मतलब ज़मीन इस पर इतनी फोर्स लगा रही होगी या इतनी फोर्स इसको चाहिए कि वो इस सर्कुलर ऑर्बिट में मूव कर सके, क्योंकि हमने पहले ही सेंट्रीपिटल फोर्स की डेफिनेशन ये की थी, ये वो फोर्स है जो किसी बॉडी को रिक्वायर होती है कि बॉडी उस सर्कुलर पाथ में मूव कर सके। हमने कहा यहाँ पे इसे जो सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए वो एफ सी है, और एफ सी किसके बराबर होती है बच्चों, एम ए सी। अब ये इतनी फोर्स अगर होगी बच्चों, इतनी फोर्स अगर होगी तो ये इस ऑर्बिट में मूव करता रहेगा हमारे पास। इसका मतलब ये है ये फोर्स हमने बच्चों प्रोवाइड भी तो करनी है, तो हम जो प्रोवाइड करते हैं फोर्स, हम असल में किसके थ्रू करते हैं, ग्रेविटी के थ्रू, यानी ग्रेविटेशनल पुल जो होती है अर्थ की वो ये फोर्स प्रोवाइड करती है, तभी ऑर्बिट किसमें मूव करता रहता है, सर्कुलर पाथ में। जैसे बच्चों मैं आपको समझाने के लिए एक बेहतरीन एग्जांपल दूंगा कि आप पत्थर को पकड़ के ऐसे घुमाते हैं बच्चों, वो एक सर्कुलर पाथ में मूव करता रहता है। क्यों? सर्कुलर पाथ में तो बच्चों मूव करने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए होती है, वो सेंट्रीपिटल फोर्स कहाँ से आती है, वो जो रस्सी आपने बच्चों लगाई होती है। आपने देखा जैसी रस्सी टूटती है वो टेंजेंशियल पाथ के अलॉन्ग चला जाता है। इसी तरह एक और एग्जांपल लेते हैं कि जब आप कर्वीलिनियर पाथ के ऊपर मूव, यानी कि इस तरह कर्व्ड पाथ पे मूव करते हैं, यानी गाड़ी का टर्न लेते हैं, तो अक्सर देखा होगा कि बारिश वाले दिनों में गाड़ियाँ स्लिप हो जाती हैं बच्चों। उसकी रीज़न क्या होती है? उसकी रीज़न ये होती है कि जब बारिश होती है तो टायरों और रोड के दरमियान में फ्रिक्शन कम हो जाती है, और जब धूप होती है तो उस वक्त रोड खुश्क होते हैं, फ्रिक्शन ज़्यादा होती है। इसका मतलब ये है कि जब बच्चों फ्रिक्शन कम हुई तो फिर क्या होगा, रोड तो वही है, गाड़ी तो वही है, बच्चों उन्हें कर्व्ड पाथ पे मूव करने के लिए एक फोर्स चाहिए होती है, जिसका नाम मैंने बताया क्या होता है, सेंट्रीपिटल फोर्स। जब वो रोड गीला होगा बच्चों गाड़ी भी वही है, गाड़ी का मैस भी वही है, गाड़ी की स्पीड भी वही है, तो उसे तो उतनी फोर्स चाहिए। अब पहले तो रोड खुश्क था तो वो टायरों के साथ रगड़ या फ्रिक्शन की वजह से उतनी फोर्स दे रहा था। अब जब के बच्चों रोड क्या है, गीले हो गए हैं, तो तब क्या होगा बच्चों, तब ये होगा कि आपके पास रोड के पास इतनी फ्रिक्शन नहीं होगी, रोड और टायरों के दरमियान में इतनी फ्रिक्शन नहीं होगी कि वो उसको संभाल सके, जिसकी वजह से गाड़ी स्लिप कर जाएगी। तो इसी वजह से हम कहते हैं जब भी किसी कर्व्ड पाथ में मूव करना है तो हमें सेंट्रीपिटल फोर्स की ज़रूरत पड़ती है। वो वट एवर के कौन सा सोर्स है, लेकिन आपको उतनी प्रोवाइड करनी पड़ेगी, तभी बॉडी उस कर्व्ड पाथ में मूव कर सकेगी, अदरवाइज मूव नहीं कर सकेगी। तो यहीं से हम डिस्कशन आगे चलाते हैं। हमने कहा कि इतनी फोर्स चाहिए होगी। अब क्वेश्चन ये है कि इसको बच्चों किसने खींचना है, ये तो हमारे पास अर्थ है, मैंने बताया। तो बच्चों अर्थ इसको किसकी तरफ खींचेगी, अपने सेंटर की तरफ हर वक्त खींचेगी, तो ये पाथ कर्व्ड पे मूव करता रहेगा। अब ये जो है मैंने बताया कहाँ से आती है, ग्रेविटेशनल पुल ऑफ अर्थ होती है। अब ये मैं एक लाइन पढ़ देता हूँ, फिर इसका कंप्लीट हम डिस्कस करते हैं कि होता क्या है। कहता है low flying satellite have an acceleration of 9.8। बच्चों ज़रूरी नहीं कि 9.8 का ही हो, सिर्फ लो है। अब पहले ये देखना है कि लो मूविंग और हाई मूविंग का मतलब क्या है। उसके बाद देखेंगे कहता है toward the acceleration, acceleration toward the earth. बच्चों याद रखें ये एक्सेलरेशन असल में कौन सा होता है, सेंट्रीपिटल। और एक्सेलरेशन हमेशा सेंट्रीपिटल किसकी तरफ होता है, टुवर्ड सेंटर ऑफ अर्थ, यानी इसकी डायरेक्शन हमेशा सेंटर ऑफ अर्थ की तरफ होगी। ये हमारे पास चीज़ आ जाती है। अब देखना बच्चों के सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन की वैल्यू क्या होती है। जब भी सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन किसी भी जगह बच्चों निकालना है, याद रखिए किसी भी जगह हमें नहीं पता, हमने इस ऑर्बिट में लॉन्च करना है किसको, satellite को, किस स्पीड के साथ, वी के साथ। एक्सेलरेशन का फार्मूला निकाला सेंट्रीपिटल का कि जौन सी स्पीड होगी उसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय जितने वो फासले पे खड़ा हो आर कर देंगे। सिंपल बच्चों, इसका कोई आपने दूसरी चीज़ सोचनी ही नहीं है। मसलन मैं आपको सिंपल समझाऊं कि आप पास फर्ज करें अर्थ है और ये आपके पास यहाँ पे स्पीड है 2 मीटर पर सेकंड और आपका यहाँ से रेडियस है 2 मीटर का, यानी स्पीड आपकी है 2 मीटर पर सेकंड की और रेडियस बच्चों है 2 मीटर का। अगर मैं कोई इसका एक्सेलरेशन निकाल लें सेंट्रीपिटल तो आप कहेंगे सर 2 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2, तो ये 4 ओवर 2, तो ये आ जाएगा 2 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। इसमें बच्चों सोचने वाली बात ही नहीं, डायरेक्ट बस वी, वी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय जितना ज़मीन के सेंटर से फासला है उसका हम स्क्वायर कर देंगे। बच्चों हमें इस वी की वैल्यू कैलकुलेट करनी है कि इस पॉइंट के ऊपर अगर हम ये चाहते हैं कि क्या करें, ये सर्कुलर पाथ के अंदर मूव करता रहे तो हमें कितनी स्पीड के साथ यहाँ से या कितनी वेलोसिटी के साथ इसे मूव करवाना पड़ेगा बच्चों। अब देखते हैं बच्चों इससे आगे हमारे पास क्या होगा। ये जो आर है बच्चों, ये बात गौर समझिए, जो आर है ये ज़मीन के सेंटर से लेके यहाँ तक का फासला है, यानी जिस ऑर्बिट में हम मूव करवाएंगे। अब बच्चों देखें इधर बच्चों क्या हो रहा है, यहाँ पे ज़मीन ख़त्म हो गई है, अर्थ ख़त्म हो गई है बच्चों।
इससे आगे तो अर्थ से अबव ये हाइट है कहाँ तक, ऑर्बिट तक। इसको असल में हम एच कहते हैं। एच हमारे पास क्या होगी, height of orbit above the surface of the earth. तो एच हमारे पास आ जाता है। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि एच जो है हाइट ऑफ ऑर्बिट है बच्चों, height of orbit above the surface of the earth, above the surface of earth हमारे पास आ जाती है बच्चों। ये हमारे पास चीज़ आ गई, ये याद रखना आप लोगों ने। यानी कि मैं आपसे अगर कहूँ कि ज़मीन के ऊपर मैं खड़ा हूँ यहाँ पे, अब इससे ऊपर जो हाइट होगी, जो ऑर्बिट की हाइट इससे ऊपर ज़मीन से ऊपर ऊपर होगी, उसको हमने नाम दे देना बच्चों एच का। अब देखते हैं हमारे पास कि आर क्या चीज़ है। जो आर जो है ना, ये हमारे पास कैपिटल आर होता है रेडियस ऑफ अर्थ, ये हमारे पास रेडियस ऑफ अर्थ है। जो आर है वो ज़मीन के सेंटर से लेके उस ऑर्बिट तक का फासला होता है। यानी कैपिटल आर क्या हो गया है, radius of the earth, H क्या हो गया है, height of satellite above the surface of earth, और आर स्मॉल क्या हो गया है, distance of the orbit from the centre of the earth. तो यह डायग्राम से देख के आप बता सकते हैं कि जो स्मॉल आर है वो दो चीज़ों को ऐड करके आता है, आर प्लस एच। ये हमारे पास दो चीज़ों को ऐड करके ही आएगा। किसका, जितना ज़मीन के सेंटर से क्या है ज़मीन का रेडियस, और ऊपर जितनी हमारे पास क्या है बच्चों हाइट है, दोनों को आप लोग ऐड कर देंगे तो हमें स्मॉल आर की वैल्यू हासिल हो जाएगी। ये हमारे पास होता है। अब देखिए बच्चों कि यहाँ पे एक्सेलरेशन क्या है। एक्सेलरेशन उतना ही होता है जितना ग्रेविटी होती है। ग्रेविटी से ज़्यादा एक्सेलरेशन आप कैसे देंगे, क्यों? यहाँ पे एक्सेलरेशन बच्चों उतना ही होना चाहिए जितनी ग्रेविटी है, क्योंकि ये एक्सेलरेशन जो है ये हमने कहाँ से लेना है, ये ग्रेविटी ने। और होना किसमें बच्चों, जब ये सर्कुलर पाथ में मूव करेगा तो इसकी चेंज इन डायरेक्शन की वजह से एक्सेलरेशन पैदा होगा। अगर तो ये चाहते हैं कि इस ऑर्बिट में मूव करे तो ये एक्सेलरेशन उतना होना चाहिए जितना क्या है ज़मीन की ग्रेविटी है। तो ये याद रखना कि एसी हमेशा किसके बराबर होगा, जी। मसलन सपोज करें, मैं समझाता हूँ आपको इसी डायग्राम से कि अगर फ़र्ज़ करें ज़मीन के करीब जी की वैल्यू टेन है मीटर पर और इससे ऊपर हो जाती है नाइन पॉइंट एट, बच्चों है तो ये भी जी, फ़र्ज़ करें सॉरी ये हमारे पास नाइन पॉइंट एट आप कर दें, लेट्स सपोज ये नाइन कर दें, ये आप पास क्या दें सेवन होगी। जैसे जैसे ज़मीन से ऊपर जा रहे हैं जी की वैल्यू क्या हो रही है बच्चों, कम। अब जितनी वो कम हो रही है, अब ज़रूरी नहीं कि इस ऑर्बिट में आप फिर उसी स्पीड से घुमाएंगे जितना इस तरह, नहीं बच्चों, इधर स्पीड आपको कुछ और रखनी पड़ेगी और इधर कुछ और रखनी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि आपको दोनों ऑर्बिट में एक्सेलरेशन एक जैसा प्रोड्यूस नहीं करवाना। या आप सिंपल फार्म में ये कह सकते हैं कि दोनों ऑर्बिट में ज़मीन की ग्रेविटेशन पुल एक जैसी नहीं है, तो आपको उतनी की वेलोसिटी या उसी हिसाब से रखनी पड़ेगी कि एक्सेलरेशन उस ऑर्बिट में उतना पैदा हो जितना कि ज़मीन से दूर जी की वैल्यू है।
अब बच्चों हमने निकालनी है इस v की वैल्यू, तो ए सी किसके ऑर्बिट में उतना एक्सेलरेशन पैदा करवाना है जितना कि g की वैल्यू है। तो हम यहाँ पुट कर सकते हैं formula A C is equal to हमारे पास आ जाएगा g V square over R, g is equal to V square over small R, ये हमारे पास चीज़ आ जाती है बच्चों। अब यहाँ पे हमें आर पता है कि स्मॉल आर किसके बराबर है, आर प्लस एच, तो कितना जी की वैल्यू होगी V square over R capital plus H हमारे पास, ये हमारे पास चीज़ आ जाएगी कि हमारे पास g is equal to V square over R plus H. अब बच्चों हमें कैलकुलेट असल में वी करना है, तो अगर हमारे पास लो फ्लाइंग satellite होगा, मसलन इसका मतलब क्या है कि ज़मीन के करीब करीब satellite जो है वो मूव कर रहा है, तो फिर हमारे पास क्या क्या चीज़ें आएंगी। यानी आप कहते हैं ज़मीन का जो रेडियस है यहाँ तक वो आपस चौंसठ सौ किलोमीटर है और आप इससे ऊपर सौ किलोमीटर, दो सौ, तीन सौ, चार सौ तक उड़ रहे हैं, तो आप उसको लो मूविंग में लेंगे। मसलन चौंसठ सौ में आप सौ किलोमीटर ऐड कर दें बच्चों तो पैंसठ सौ किलोमीटर बन जाएगा। तो ये नेग्लिजिबल चेंज होता है, इसे हम इग्नोर कर सकते हैं। तो हम कहेंगे अगर ज़मीन के करीब करीब satellite है तो एच की वैल्यू कितनी होगी, ज़ीरो, यानी कि बिल्कुल ज़मीन के करीब है। तो तब बच्चों जो एक्सेलरेशन है वो भी किसके बराबर, ग्रेविटी के बराबर है। ये चीज़ हमें सेटिस्फाई तब करेगी कि acceleration is equal to G. और हमें पता है कि ज़मीन के करीब करीब जी की वैल्यू कितनी होती है, 9.8 मीटर पर सेकंड का स्क्वायर। तो इस वजह से हम कह सकते हैं कि जो लो फ्लाइंग satellite हैं उनके लिए जी की वैल्यू कितनी होती है, 9.8। अगर बच्चों एच आप इग्नोर ना कर सके, आप कुछ फासले पे खड़े हैं, तब जी की वैल्यू कैसे होगी, मैं आगे जाके आपको कैलकुलेट करवाऊंगा। तो यहाँ पे हम इसको चीज़ को ऐसे लिख सकते हैं कि हमारे पास जो v है वो असल में किसके बराबर आएगा। अब हमारे पास g आता है v square over R plus H, यानी ये असल में हमारे पास आ जाते हैं। तो अब यहाँ से अगर मैं फार्मूला ड्राइव करूँ h इक्वल टू ज़ीरो, तो बच्चों वी स्क्वायर हम g is equal to V square over R plus zero, तो ये हमारे पास आ जाएगा। और यहाँ से हम ड्राइव कर सकते हैं कि g is equal to V square over R and V square is equal to G R, यानी आप आर जाके मल्टीप्लाई करवा दें तो V square is equal to G R, दोनों तरफ हम ले लें स्क्वायर रूट, तो v is equal to G R square. ज़मीन के करीब करीब था बच्चों, तब हमें लगा कि आर क्या है, जो है रेडियस ऑफ अर्थ, जी हमारे पास क्या है 9.8, हम यहाँ पे वैल्यूज पुट कर देंगे 9.8 मल्टीप्लाई बाय रेडियस ऑफ अर्थ कितना आता है बच्चों, 6400 किलोमीटर। अब बच्चों क्वेश्चन ये है कि क्या स्क्वायर रूट के अंदर आप किलोमीटर पुट करेंगे बच्चों, नहीं, उसकी जगह आप 1000 पुट करेंगे, तो मल्टीप्लाई बाय 1000 ये हमारे पास आ जाएगा।
तो ये आगे चौंसठ सौ, ये किलो की जगह आपने थाउजेंड पुट कर दिया है। बच्चों इसको अब आप सॉल्व करेंगे, आप कैलकुलेटर के ऊपर इसकी वैल्यू सॉल्व करेंगे तो जो वैल्यू असल में आपकी राउंड ऑफ करके आएगी वो असल में आपके पास आएगी seven point nine kilometre per second. ये आपने कैलकुलेटर पर सॉल्व कर लेना है। जो आपकी वेलोसिटी आएगी वो वेलोसिटी आएगी seven point nine kilometre per second आएगी। इतनी वेलोसिटी के साथ अगर आप इसे फेंकेंगे तो ये हमारे पास कौन सा पाथ बनाएगा, सर्कुलर पाथ बनाएगा। अब अगर आप देखें इतनी वेलोसिटी है बच्चों, इससे कम पे ये मूव नहीं करेगा। ये कम से कम है कि अगर इतनी वेलोसिटी के साथ फेंका जाएगा तो ऑर्बिट में किस कौन से ऑर्बिट में मूव करना शुरू कर देगा, सर्कुलर पाथ के ऊपर, जहां पे हम इसे मूव करवाना चाहते हैं। अब देखिए बच्चों, जब ये मूव करेगा यहाँ से यहाँ तक, ये कुछ ना कुछ फासला तय करेगा और ये फासला कितना आ रहा है, जितना सरकमफेरेंस ऑफ सर्कल है हमारे पास। तो हम इक्वेशन लिखते हैं कि S is equal to V T. हमें यहाँ पे टी क्या निकालना है, टाइम के कितने टाइम में वो एक चक्कर मुकम्मल करता है, T is equal to S over V. ये हमारे पास चीज़ आ जाती है। अब देखिए बच्चों, ऐसी ये वाला फासला है जिसने इसने कवर किया है यहाँ से यहाँ से यहाँ जाते हुए, और ये कितना है, जितना सर्कल का सरकमफेरेंस है। और हमने कहा कि लो मूविंग है, लो मूविंग में जितना सर्कल सेंटर से फासला कितना होगा बच्चों, ये आपके पास अर्थ सेंटर है और ये मूव कर रहा है, कितना फासला होगा, जितना रेडियस ऑफ अर्थ है हमारे पास, तो कितना सरकमफेरेंस होगा बच्चों, टू पाई आर। तो हम कहेंगे यह है टू पाई आर. तो कितना फासला कवर करता है, टू पाई आर. और एक चक्कर के लिए निकाला तो टाइम किसके बराबर चला जाएगा, टाइम पीरियड, और ये आ जाएगा two pi R divided by velocity, ये हमारे पास आ जाएगा। यहाँ पे वैल्यूज पुट कर देंगे, two multiply by three point one four multiply by radius हमारे पास आएगा six four double zero kilometre divided by आ जाएगी seven point nine kilometre per second. ये बच्चों हमारे पास चीज़ें आ जाएंगी कि इतनी वेलोसिटी। जब हम इनको डिवाइड करेंगे, डिवाइड करके आंसर निकालें तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो आएगा फिफ्टी सिक्सटी सेकेंड, इतने हमारे पास सेकंड्स आ जाएंगे। असल में इतने सेकंड किसके बराबर होते हैं, एटी फोर मिनट्स के बराबर होते हैं। यानी अगर इसको आप कन्वर्ट करेंगे तो ये आ जाएगा एटी फोर मिनट्स। यानी इसको आप सिक्सटी से मल्टीप्लाई भी कर दें, सिक्सटी से डिवाइड भी कर दें, तो अगर जब आप सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो मिनट बन जाएगा, डिवीजन इससे करेंगे सिक्सटी से तो आंसर आ जाएगा एटी फोर आपके पास। इसका मतलब ये है कि ये अपना एक चक्कर एटी फोर मिनट में कंप्लीट करेगा। कौन सी चीज़, जब ये लो फ्लाइंग होगा बच्चों, हाई फ्लाइंग नहीं, लो फ्लाइंग। और इसका टाइम पीरियड कितने का होगा, एटी फोर मिनट का। और इस ऑर्बिट में इसको घुमाने के लिए स्पीड कितनी चाहिए होगी, seven point nine kilometre per second. तो ये बच्चों कम से कम वेलोसिटी है, इससे इस वेलोसिटी को आप कहते हैं critical velocity.
ये हमारे पास critical velocity होती है। ये इसको क्या कह सकते हैं आप, the minimum velocity required to move a satellite on a circular path is called critical velocity. तो ये critical velocity की डेफिनेशन थी कि वो कम से कम वेलोसिटी जो ऑब्जेक्ट को सर्कुलर पाथ पे मूव करने के लिए चाहिए होती है, इसे हम कहते हैं critical velocity आ जाती है बच्चों। अब क्वेश्चन ये है कि ये तो हमारे पास लो फ्लाइंग के लिए था, अब अगर हाई फ्लाइंग हो जाए तो क्या हो जाएगा बच्चों। आपकी एक बुक पे लाइन लिखी है कि जब हम ज़मीन से किसी अप्रोप्रिएट हाइट पे मूव करते हैं तो फिर हम हाइट को निगलेक्ट नहीं कर सकते। इसका मतलब बच्चों अगर हाइट को निगलेक्ट आप लोग नहीं कर सकते तो फिर हमारे पास क्या चीज़ें आएंगी, फिर इसका मतलब ये वाले फार्मूले नहीं लगेंगे बच्चों, फार्मूले यही लगेंगे, सिर्फ आप लोगों ने इसमें थोड़ी सी चेंजेस करनी है कि यहाँ पे एच ज़ीरो नहीं रखना, वो मैं आपको बताता हूँ। अब बच्चों ये देख लें कि ये हमारे पास वेलोसिटी क्या है, critical velocity यानी 7.9 किलोमीटर पर सेकंड। इतनी वेलोसिटी के साथ अगर ये मूव करेगा सर्कुलर पाथ बनाएगा, अगर ये नहीं मूव करेगा सर्कुलर पाथ नहीं बनाएगा। अब बच्चों अगर आप इसको किलोमीटर पर आवर में भी कन्वर्ट करना चाहें तो आप कर सकते हैं। इसका आपको कन्वर्ट करके आएगा 3600 से मल्टीप्लाई कर देना है और 3600 से डिवाइड कर देना है। आपका जो बच्चों आंसर आएगा वो आंसर आएगा 28440। अब ये आप यहाँ पे डायग्राम देखिए बच्चों, मैं आपको समझाता हूँ। अब बच्चों ये डायग्राम आप देख रहे हैं, इसमें तीन तरह के पाथ बन रहे हैं। पहला सर्कुलर बन रहा है, फिर एक आपके पास जो है वो एलिप्टिकल पाथ बन रहा है बच्चों, एक में वो एरो लगा के वो टेंजेंशियल के अलॉन्ग जाने की कोशिश कर रहा है। ये है क्या चीज़ बच्चों, ये डायग्राम आपकी बुक के पेज के ऊपर बनी है, इसको मैं आपको समझाता हूँ। अब बच्चों याद रखें, अगर आप किसी भी ऑर्बिट में खड़े हुए हैं, अगर तो आपकी वेलोसिटी जो है, जो वेलोसिटी है वो ग्रेटर देन जिस ऑर्बिट में खड़े हैं, इसको असल में orbital velocity भी कहते हैं, उससे ज़्यादा हो गई। मसलन मैं समझाता हूँ, इस ऑर्बिट में आपको चाहिए 7.9 किलोमीटर पर सेकंड और आपकी वेलोसिटी फ़र्ज़ करें जी इससे थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है, यानी तो फिर क्या होगा, फिर बच्चों जो पाथ बनेगा वो एलिप्टिकल बनेगा। हमारे पास पाथ क्या बनेगा, एलिप्टिकल बनेगा। बच्चों ज़्यादा किससे होनी चाहिए, we not से। लेकिन बच्चों एक चीज़ याद रखनी चाहिए, ये वेलोसिटी लेस होनी चाहिए किससे, एस्केप वेलोसिटी से। ये आपने पॉइंट याद रखना है। अगर आपकी वेलोसिटी orbital velocity से ज़्यादा है लेकिन एस्केप से कम है तो पाथ कौन सा बनेगा, एलिप्टिकल। अगर आपकी वेलोसिटी जो है वो बराबर ऑर्बिटल के हो गई है तो आपका जो पाथ बनेगा वो सर्कुलर बनेगा, सर्कुलर पाथ। अब बच्चों अगर आपकी वेलोसिटी जो है वो इक्वल टू या ग्रेटर हो गई है किससे, एस्केप वेलोसिटी से, तो ये along the tangential path move कर जाएगी जी, तो ये तीन तरह के पाथ बनाएगी कि बिल्कुल सर्कल में अगर फ़र्ज़ करें जौन सा भी बच्चों ऑर्बिट होगा उसी हिसाब से इसकी वेलोसिटी आ जाएगी, और उस हिसाब से अगर वेलोसिटी आएगी तो ये उसी सर्कुलर पाथ में ये मूव करना स्टार्ट कर देगा। अगर उतनी वेलोसिटी मतलब आप कहते हैं यहाँ पे घुमाने के लिए इसे फ़र्ज़ करें मैं कोई भी वैल्यू देता हूँ, लेट्स सपोज इसे आपको टेन सेवन चाहिए वैल्यू, पहले सेवन पॉइंट नाइन अब सेवन चाहिए, आपने कहा जी नहीं आपने सेवन पॉइंट फाइव से फेंकना है, तो ये पूरा सर्कल नहीं बनाएगा, ये ऐसे करके थोड़ा सा ऐसे करके एलिप्टिकल पाथ बना देगा। सर्कुलर तभी बनेगा अगर उतनी ही वेलोसिटी के साथ से फेंकेंगे। अगर आप टेंजेंशियल वेलोसिटी से फेंक देते हैं तो बच्चों ये क्या कर जाएगा, ये इस ऑर्बिट से ही निकल जाएगा अलॉन्ग द टेंजेंट। अभी बच्चों हमारे पास इससे आगे क्या है कि अगर फर्ज करें आप ज़मीन के करीब करीब नहीं हैं, ज़मीन से दूर हैं, तो तब क्या क्या चीज़ें हमारे पास अकर होंगी, तो उसको देखते हैं। वो किसी हाइट पे मूव कर रहा है, जैसे यहाँ पे है तो ये एच हाइट पे मूव कर रहा है। तो बच्चों जब एच हाइट पे मूव करेगा तो हम यहाँ पे असल में स्मॉल आर को यूज़ करेंगे कि small r is equal to R plus H. यहाँ पे एच हमारे पास ज़ीरो नहीं होगा। अब जो जी है वो कहता है G varies inversely to the R. अब यहाँ पे आप यहाँ पे एक पेज देख रहे हैं, पहले वो आप देख लें, उसमें क्या कह रहा है कि जैसे जैसे आप हाइट एच पे चले जाएंगे तब क्या होगा बच्चों, हाइट एच को आप निगलेक्ट नहीं कर सकते, सिर्फ आप हाइट एच को ज़ीरो तभी पुट कर सकते हैं अगर वहाँ पे क्या चीज़ होगी, ज़मीन के करीब करीब होगा। कहता है अगर आप ज़मीन से काफ़ी दूर हैं तो तब जी की वैल्यू कांस्टेंट नहीं रहती, ज़मीन के करीब करीब तो हमारे पास आ जाएगी नाइन पॉइंट एट आ जाएगी। फिर वो कैसे वेरी करेगी, अगर आप कहते फ़र्ज़ करें जी आपने फासला डबल कर दिया है, फासला ट्रिपल कर दिया है, फिर कितनी कितनी हो जाएगी, तो फिर उसके लिए फार्मूला जो हमारे पास होता है G is equal to G capital M mass of earth divided by R का स्क्वायर। तो ये जो पैराग्राफ मैंने आपको अभी दिखाया था इसमें जो यही बात कर रहा है कि जी जो है ये inversely proportional to R square है बच्चों, तो G is equal to inversely proportional one over R square आ जाएगा। तो ये हमारे पास चीज़ है कि जी और आर का इन्वर्स रिलेशन होता है। अब बच्चों देखिए जैसे जैसे आपका रेडियस बढ़ता जाएगा आपका ज़मीन से फासला ज़्यादा हो रहा है, जितना आपका ज़मीन से फासला ज़्यादा होगा वहाँ पे जी की वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चों, कम हो जाएगी। ये हमारे पास चीज़। अब मैंने आपको बताया है कि जो v है, v किसके बराबर होता है, जी आर। अब बच्चों इसको यहाँ पे आके देखें, यहाँ पे असल में g is equal to G V square over R plus H. अगर इसको और स्टेप बैक जाए तो g is equal to V square over small r. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि v square is equal to G R. तो यहाँ पे दोनों तरफ अगर आप स्क्वायर रूट ले लें तो जो g की वैल्यू है v is equal to G R आ जाएगी। मुझे ये चीज़ होगी क्लियर। अब देखें यहाँ पे आप g की वैल्यू ये वाली पुट करें, g ये वाली जो है आपके पास, तो v is equal to G M over R square dot R. तो हमारे पास आर आर से क्या हो जाएगा बच्चों, कैंसिल, तो v is equal to G M over R.
ये बच्चों चीज़ आ जाती है। देखें जितना आप ज़मीन से दूर होते जाएंगे कहता उतना ही एक्सेलरेशन भी कम होता जाएगा, उतनी ही आपको स्पीड भी कम रखनी पड़ेगी ताकि उसकी डायरेक्शन में चेंज थोड़ा थोड़ा आए। जितना उसकी डायरेक्शन में चेंज थोड़ा थोड़ा आएगा उतना एक्सेलरेशन कम पैदा होगा, जितना एक्सेलरेशन कम पैदा होगा उतना ही ज़मीन प्रोवाइड कर सकती है, तभी वही बॉडी जो है वो ज़मीन के गिर्द सर्कुलर पाथ में मूव करेगी। तो ये असल में फार्मूला ये ऐसे नहीं है, अगर आपको कभी पूछ भी लिया जाए कि अगर इससे देखें कि अगर आपका फ़र्ज़ करें रेडियस बढ़ेगा, आप कहेंगे सर आर बढ़ेगा तो इसके लिहाज से तो हमारे पास वी की वैल्यू बढ़नी चाहिए बच्चों, लेकिन बच्चों ऐसा नहीं होता। जब आर बढ़ेगा तो उसी वक्त जी भी कम हो जाएगा, तो जी कम होगा तो हमारे पास वी की वैल्यू असल में कम होगी, कभी भी आर के बढ़ने से जी की वैल्यू नहीं बढ़ेगी। मसलन इसका मतलब क्या है, फ़र्ज़ करें एक आप पास रेडियस ये वाला है आर वन सपोज करें, और एक रेडियस है are to यहाँ पे है। अब वो कहता है कि दोनों में आपने कौन से पाथ में घुमाना है बॉडी को, सर्कुलर पाथ में घुमाना है, ऐसे करके यहाँ पे भी सर्कुलर पाथ में घूमे और यहाँ पे भी घूमे। अब यहाँ पे देखा जाए तो आर वन छोटा है, are to बड़ा है। अब बच्चों देखें अगर रेडियस बड़ा होगा तो स्पीड कम रखनी पड़ेगी, रेडियस कम होगा स्पीड ज़्यादा रखनी पड़ेगी, वेलोसिटी ज़्यादा रखनी पड़ेगी। देखें आर वन छोटा है तो यहाँ पे स्पीड या वेलोसिटी ज़्यादा रखनी पड़ेगी, are to बड़ा है तो यहाँ पे वेलोसिटी क्या रखनी पड़ेगी, कम रखनी पड़ेगी। तो v और r का कौन सा रिलेशन होता है बच्चों, स्क्वायर रूट के साथ इनवर्स रिलेशन होता है, ये हमारे पास आ जाता है। तो ये उस जो पैराग्राफ था उसका असल में यही मतलब है। कहता है कि उसके बाद उसने लाइनें लिखी हैं दो तीन, वो क्या लाइनें लिखी हैं, वो कहता है कि जैसे आप ज़मीन से दूर होते जाते हैं तो आर की वैल्यू क्या होती रहती है ज़्यादा, और वी क्या होता रहता है बच्चों कम। अब जब वी कम होगा, अब बच्चों देखें यहाँ पे, अब वो यहाँ से भागते भागते ये भाग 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 यहाँ से बच्चों भाग के फिर कहीं पे जाके ये देखें बच्चों यहाँ आ रहा है वो। देखिए बच्चों कितना ज़्यादा फासला तय किया, देखें आप कहेंगे सर ये तो बहुत लंबा फासला तय किया है। बच्चों मज़े की बात चेक करें, एक तो उसका फासला बढ़ गया है, ऊपर से जुल्म क्या है कि वी भी कम है बच्चों। मतलब यानी मैं ये कहूँ एक बच्चे को मैं ये इजाज़त दे दूँ कि भाई आप ये टेबल है आप इसके करीब भाग लें और भाग भी स्पीड से लें, और दूसरे बच्चे को मैं कहूँ नहीं बच्चे आप जाएं उधर और लगाएं एक बड़ा चक्कर और लगाएं भी स्लो स्लो। तो बच्चों सिंपल सी बात है, वो चक्कर बढ़ गया उसका और उसको मैंने कहा कि आपने आस्ता आस्ता भागना है, तो उसकी बच्चों आपके पास टाइम ज़्यादा लगेगा। इसी का मतलब ये है कि ये जो जितना satellite ज़मीन से दूर होता जाएगा बच्चों, इसका मतलब उसका चक्कर भी बढ़ता जा रहा है, उसकी वेलोसिटी भी वहाँ पे हमें कम रखनी पड़ रही है, जिसकी वजह से जिसकी वजह से वहाँ बच्चों क्या होगा कि वो बहुत टाइम लेगा। तो वहाँ पे उसने एक लाइन यूज़ की है कि it will take a longer time. क्यों लॉन्गर टाइम बच्चों लेगा? क्योंकि उसका आर भी बढ़ गया है, आर इंक्रीज होगा, we decrease कर जाएगी बच्चों। जब we decrease कर जाएगी तो टाइम पीरियड उसका क्या कर जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा बच्चों।
यानी अब वो बहुत देर के बाद आके अपनी दोबारा वाली पोजीशन पे आएगा। तो ये असल में इन चार पांच जो आखिरी लाइनों का ये मतलब था कि अगर आप वेलोसिटी को बढ़ाएंगे, वेलोसिटी कैसे बढ़े, जितना आप satellite ज़मीन के करीब होगा और इसी वजह से उसका टाइम पीरियड भी क्या होगा, थोड़ा होगा। तो ये बच्चों हमारे पास कुछ लाइनें थी। असल में मैं यहाँ पे इक्वेशन ड्राइव नहीं करना चाहता, यहाँ पे केपलर थ्योरम के थ्रू एक इक्वेशन आती है टाइम पीरियड और रेडियस के रिलेशन की। अदरवाइज वो इक्वेशन यहाँ से भी आ जाती, लेकिन ये आपके टॉपिक का हिस्सा नहीं है कि टाइम पीरियड का रिलेशन क्या होता है, इस वजह से मैं यहाँ पे वो इक्वेशन नहीं लिखूंगा। लेकिन मैं सिर्फ आपकी आसानी के लिए कि टाइम पीरियड अगर रेडियस का रिलेशन पूछा जाए तो time period is directly proportional to radius की पावर थ्री बाई टू होता है बच्चों। देखिए जैसे रेडियस बढ़ेगा टाइम पीरियड बढ़ जाएगा, यानी कि जितना satellite ज़मीन से दूर उतना आर की वैल्यू ज़्यादा, जितनी आर की वैल्यू बच्चों ज़्यादा टाइम पीरियड उतना ज़्यादा हो जाएगा। तो ये बच्चों कुछ लाइनों का, लास्ट वाली लाइनों का एक कंसेप्चुअल वे से ये मतलब था कि आप एच को इग्नोर नहीं कर सकते बच्चों। अब बच्चों इससे आगे चलते हैं, वो कहता है किन satellite को हम जो है वो लो मूविंग समझ सकते हैं। तो जो आखिरी पैराग्राफ बुक पे लिखा है वो कहता है 400 किलोमीटर की हाइट तक जो है उसको हम लेंगे लो फ्लाइंग satellite, यानी कि तीन सौ, चार सौ, साढ़े तीन, सॉरी चार सौ, साढ़े तीन सौ, तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ सत्तर, यहाँ तक जो satellite है हम लो मूविंग में लेंगे। इससे अगर अपवर्ड मूव करते जाएंगे फिर हम लो मूविंग में नहीं लेंगे उनको। उसके बाद बच्चों आपने नाम सुना होगा जीपीएस सिस्टम का, ठीक है कि नहीं, ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम। इसमें बच्चों क्या होता है, इसमें satellite ही होती हैं। जब हम कहते हैं जीपीएस तो हमारे मोबाइल पे होता है, जैसे हम उसको ऑन करते हैं हमारी पोजीशन लोकेट होना शुरू हो जाती है बच्चों। अब है क्या, उनके लिए भी satellite चाहिए। एक पूरे का पूरा जो जीपीएस सिस्टम है उसमें 24 satellite हुए हैं अभी तक, यानी कि सॉरी 24 satellite हैं जो कि उस पूरे के पूरे जीपीएस को मिलके बनाते हैं। तो 24 satellites होती हैं। एमसीक्यू के लिए चीज़ याद रखनी है, ये भी याद रखना है कि कितनी हाइट तक जो है वो लो फ्लाइंग होता है। अब जब आप जीपीएस ऑन करते हैं आप अपनी लोकेशन को ट्रेस कर सकते हैं। बच्चों एग्जैक्ट लोकेशन 100% अभी तक अचीवेबल नहीं हुई, उसमें कहीं ना कहीं कोई कमी पेशी रह जाती है। तो कितनी की एक्यूरेसी के साथ हम कहते हैं मेजर कर सकते हैं, 10 मीटर के साथ। यानी कि अगर फ़र्ज़ करें आप कहते हैं आपकी एग्जैक्ट पोजीशन सपोज करें जी गोजरे में यहाँ पे है, तो आपका 10 मीटर का कहीं ना फ़र्क रह जाएगा। मसलन जीपीएस ने बताई है आप यहाँ पे, मैं फ़र्ज़ करूँ यहाँ पे मैं लेक्चर दे रहा हूँ, यानी वो मैं इस 10 मीटर के अंदर अंदर मैं कहीं पे भी पाया जा सकता हूँ, लेकिन इस 10 मीटर से बाहर नहीं होऊंगा, यानी वो मेरी एग्जैक्ट लोकेशन नहीं बताएगा, थोड़े से फ़र्क है, मैं 10 मीटर इधर भी हो सकता हूँ, 10 मीटर उधर भी, 10 मीटर उधर भी, और 10 मीटर बच्चों पीछे भी हो सकता हूँ। तो ये असल में हमारे पास artificial satellite था कि अगर इसको सर्कुलर पाथ में मूव करवाना है, अगर एलिप्टिकल में मूव करवाना है, टेंजेंशियल में मूव करवाना है, तो हमारे पास क्या क्या चीज़ें आएंगी।
फिर हमने ये देखा कि जितना satellite ज़मीन से दूर होता जाएगा स्पीड ऑर्बिटल उतनी ही कम, जितनी स्पीड कम उतना टाइम वो क्या लेगा, ज़्यादा लेगा। तो ये हमारे पास कुछ चीज़ें थी कि असल में satellite जो है ज़मीन के गिर्द मूव कैसे करते हैं, इनकी वेलोसिटीज कैसे रखी जाती हैं और ये कैसे कैसे एक्ट करती हैं बच्चों। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिहाज से, कॉन्सेप्ट्स के लिहाज से कि कैसे कैसे चीज़ें आएंगी। और ये जो पैराग्राफ मैंने यहाँ पे चीज़ें लिखी हैं ये आपकी बुक पे उन्होंने लाइनें बना के लिखी हैं, इस वजह से आपने इन्हें राइट डाउन कर लेना है आपकी बुक पे, अपनी बुक के साइड के ऊपर, ताकि ये चीज़ें जब भी आप खोलें आपको डायरेक्ट नज़र आ जाए और आप उसे देख के समझ आए कि अच्छा ये बड़ी मज़े की चीज़ें हैं जिसको हम आसानी से समझ सकते हैं बच्चों। अच्छा बच्चों, अगर इसमें से कोई चीज़ समझ नहीं लगी या आप ये समझते हैं कि यहाँ पे आपका कोई क्वेश्चन अराइज होता था, थोड़ी बहुत भी इबहाम रह गया हो, तो बच्चों आप कमेंट कर सकते हैं, आपको उसका आंसर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो मिलते हैं बच्चों फिर एक नए टॉपिक के साथ।